हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम आमिर है और wifistudy SSC exam channel पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, जो कि अनअकैडमी का ही एक पार्ट है। तो चलिए दोस्तों, फिर जल्दी से जल्दी आ जाइए और अपने सभी दोस्तों को कर दीजिए हमारे इस सेशन का शेयर। तो सभी लोग आ जाइए फटाफट से फटाफट और जुड़ जाइए हमारे साथ में हमारे इस इंपॉर्टेंट सेशन में। चलिए आ जाइए सभी लोग, कौन-कौन हमारे साथ में जुड़ चुका है? सभी लोग हमारे साथ में यहाँ पर आ चुके हैं और आप सभी के सभी का यहाँ पर बहुत-बहुत स्वागत। अगर आप सभी के सभी मेरे इस नए general science के थ्योरी प्लस कोर्स के साथ में जुड़ना चाहते हैं तो 11 फरवरी डेट है, सुबह का समय 7:30 बजे, और हम लोग यहां पर इस क्रैश कोर्स से बहुत सारी चीजों को पढ़ेंगे और बिल्कुल बहुत अच्छी अच्छी चीजें यहां पर हम करने वाले हैं। बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली आप सभी जल्दी से जल्दी आ जाइए। chsl से लेकर जितने भी एग्जामिनेशन आपके मोस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उन सभी की तैयारी यहां पर होती है। Very good evening to all, आप सभी का यहां पर बहुत बहुत स्वागत। चलिए जल्दी से अपने सभी दोस्तों को कर दीजिए इसे शेयर और इसके बाद फिर हम लोग शुरू करेंगे आज का अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन। तो चलिए जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए, इसके बाद चलते हैं हम अपने सभी दोस्तों के पास में और बिल्कुल जल्दी से जल्दी हम लोग इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो कीप लाइक एंड शेयरिंग दोस्तों। मैं बहुत अच्छा हूं, आप लोग कैसे हैं? Very good evening all of you. आप सभी जिन्होंने अनअकैडमी पर मुझे फॉलो नहीं किया है, अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल कर डालिए। इंस्टॉल करने के बाद में आप ssc exam पर जाइए, वहां से आप प्लस पर जाइए और सब्सक्रिप्शन स्लाइड पर जाइए। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं सर्च कीजिए Aamir K H A N, Amir Khan, और मुझे इस तरह की सिचुएशन में आप देखेंगे और यहां से आप मुझे फॉलो अप कर सकते हैं और मैसेज भेज सकते हैं। हेलो प्रियंका। इसके बाद में आप सब्सक्रिप्शन प्राप्ति के लिए 1 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ, 12 मंथ या 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन पैकेज ले ले सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद में अगर आप आमिर वाईटी कोड अप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ पर जो exam में आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। आपके पढ़े हुए पॉइंट्स आपको मदद करेंगे पैसे और रिडीम करने में। फिर आप debit, credit, EMI, UPI wallet या नेट बैंकिंग किसी के भी थ्रू हमारे साथ में प्लस सब्सक्रिप्शन पर जुड़ सकते हैं। तो छोटा सा एडवर्टाइजमेंट था ये आप लोगों के लिए। चलिए, मैं बहुत अच्छा हूं प्रिया गुप्ता, आप कैसे हो? चलिए सर, मॉर्निंग बैच का टाइमिंग चेंज हो गया है। आ, बिल्कुल बिल्कुल मॉर्निंग बैच का टाइम चेंज हो गया है। बाकी का सारा इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को डेफिनेटली जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। सबसे पहला सवाल आप लोगों के सामने कि निम्न में से किसे काली मौत के नाम से जाना जाता है? कैंसर को, प्लेग को, एड्स को या गोनेरिया को? नहीं जानवी, प्लस के लिए वापस क्यों देना पड़ेगा? एक बार प्लस हो गया, अब वो हमेशा प्लस रहेगा आपका एक साल के लिए। कमेंट नहीं आ रहे, मे बी शायद कोई नेटवर्क इश्यू होगा, थोड़ी देर में सही हो जाएगा।
जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, इतना बड़ा तो ये क्वेश्चन भी नहीं जितना आप लोग सोच रहे हैं। फटाफट से आंसर देकर बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा। काली मौत का नाम क्या होता है, किसे काली मौत कहा जाता है? जल्दी बताइए, ब्लैक डेथ किसे कहते हैं? बिल्कुल सही जवाब और आंसर है प्लेग। तो यहां पर अगर हम बात करें प्लेग को, तो प्लेग को ब्लैक डेथ के नाम से जाना जाता है, ठीक है, इसको ब्लैक डेथ या काली मौत के नाम से जाना जाता है। आप लोगों को पता होगा ये अच्छी खासी महामारी थी और काफी लोग इससे मारे गए थे, चूहों से फैलती है, ठीक है। और अगर हम बात करें इसके बैक्टीरिया के बारे में, तो इसका जो बैक्टीरिया है वो है पास्चुरेला पेस्टिस, ठीक है, या फिर आप इसको देखेंगे दूसरे नाम से और नाम होगा बेसिलस पेस्टिस, बेसिलस पेस्टिस, ठीक है भाई। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि पीलिया रोग जिसको जॉन्डिस के नाम से जानते हैं, ये डिजीज कौन से ऑर्गन से रिलेट करती है, तो आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? आमाशय, यकृत, आंतें या तंत्रिकाएं। Jaundice is a disease of which organ? Stomach, liver, intestine या नर्व? जल्दी बताइए आपके हिसाब से सही आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, क्या बात है यार, बहुत बढ़िया। चलिए बिल्कुल सही जवाब और आंसर होगा यहां पर liver, exactly correct answer, answer is liver. तो पीलिया रोग जो है वो लीवर से संबंध रखता है दोस्तों। बिल्कुल सही जवाब आप लोगों के द्वारा। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। Very well done all of you, Niti Vyas, Neha, Suman, Priya, Guddu, Nikhat, Aman, Janvi, Anjali और अमरनाथ, ठीक है, इन सभी ने यहां पर आंसर बिल्कुल सही दिया है, वेरी वेल डन। अगर मैं बात करूं सार्स के बारे में, तो आपके हिसाब से सार्स क्या होता है? एक संगठन का नाम सार्स है, एक वायरल डिजीज है, एक वॉरशिप यानी युद्धपोत होता है, या एक कम्युनिकेशन सिस्टम होता है। तो आपके हिसाब से सार्स किसको कहते हैं? जल्दी से आंसर देकर बताएंगे, जल्दी बताइए सार्स क्या होता है। वेरी गुड, आशुतोष सार्स है, सार्क नहीं है। Very good, exactly correct answer. Answer है ए वायरल डिजीज। अगर मैं बात करूँ सार्स के बारे में तो सार्स क्या होता है? Very good evening Deepti. It's severe acute respiratory syndrome, ठीक है। तो ये क्या है? सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, एक ऐसा सिंड्रोम जो कि रेस्पिरेशन पर इफेक्ट करता है। और फॉर एग्जांपल आप लोगों का दुलारा और प्यारा कोरोना वायरस, ठीक है। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। निम्नलिखित में से वो कौन सी बीमारी है जो जीवाणु के संक्रमण के कारण होती है, जिसमें श्रीपद होगा, मम्स, कुष्ठ रोग या दमा? आपके हिसाब से कौन सी बीमारी इनमें से होगी? जल्दी से आंसर देकर बताएँगे, ठीक है। श्रीपद के बारे में आप यहां से इसको चेंज कर दीजिए और इसको पोलियो कर दीजिए, ठीक है। हाँ, पोलियो, पोलियो कर दीजिए इसको। मैं यहां से इसको हटा देता हूं। चलिए अब बताइए, ग्रुप में मैसेज कर दीजिए अगर कोई आए तो। खैर छोड़िए, रहने दीजिए, मैसेज करने से कोई फायदा नहीं है। जिसको पढ़ना होगा उसको टाइमिंग पता है और वो आएगा डेफिनेटली। बिल्कुल सही जवाब, आंसर है लेप्रोसी, जिसको कुष्ठ रोग कहते हैं। और ये होता है किससे? माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री से, ठीक है। तो किससे होता है? माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री से होता है ये, ठीक है। और ये एक बैक्टीरिया होगा, एक बैक्टीरियल डिजीज है और इसको छुआछूत का रोग भी कहते हैं, ठीक है। छुआछूत रोग के नाम से भी जाना जाता है। अगले सवाल के बारे में बात करते हैं। अगला सवाल, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी बीमारी है जो वायरस के कारण नहीं होती है? ठीक है, खसरा नहीं होता, सार्स नहीं होता, चेचक नहीं होता या टाइफाइड नहीं होता। तो आपके हिसाब से इनमें से वो कौन सा रोग है जिसका कारण वायरस नहीं है? आंसर देकर बताएँगे कौन होगा वो कारक।
Very good, very good, बिल्कुल बिल्कुल, अच्छा अच्छा, चलिए बिल्कुल सही जवाब। अगर मैं बात करूँ खसरा के बारे में यानी मीजल्स के बारे में, मीजल्स फैलता है पैरामिक्सो से या मॉर्बेली वायरस से, ठीक है, पैरामिक्सो या मॉर्बेली वायरस, ठीक है। अगर मैं बात करूँ सार्स के बारे में तो सार्स एक वायरल डिजीज है, बहुत सारी चीजों से फैल सकता है। चेचक के बारे में बात अगर मैं करूँ तो चेचक फैलता है बेसिकली वेरिओला वायरस से, वेरिओला वायरस। और टाइफाइड फैलता है सोलमोनेला से, और ये जो सोलमोनेला टाइफी होता है ये है क्या, एक बैक्टीरिया है। तो आंसर जो होगा वो होगा डी, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। जोड़ पर यूरिक एसिड क्रिस्टल का जमा हो जाना किस रोग का कारण होता है? अर्थराइटिस का, ऑस्टियोपोरोसिस का, ऑस्टियोमेलेशिया का या रिकेट्स का? तो जोड़ों के अंदर जब यूरिक एसिड जमा हो जाता है तो आपके हिसाब से कौन सी डिजीज हो सकती है? सोचकर आंसर बताएँगे। Very good evening Rajdeep Kumar, जल्दी बताइए आपके हिसाब से कौन सी बीमारी होनी चाहिए? नीति, अमन, प्रिया कुमारी, बिल्कुल chsl का क्लास है। आशुतोष गुड्डू, चलिए बहुत बढ़िया। और जो आंसर होगा वो क्या होगा? अर्थराइटिस होगा, ठीक है, अर्थराइटिस या फिर आप इसको गठिया रोग के बारे में जानते हैं, बिल्कुल सही जवाब, इसको गठिया कहते हैं। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। निम्न में से किस कोशिका द्रवी कोशिकांग को यूकैरियोटिक कोशिकाओं के अंदर प्रोकैरियोटिक कोशिकाएँ माना जाता है? ठीक है, कौन सा होता है आपके हिसाब से? माइटोकॉन्ड्रिया, गाल्जी काय, लाइसोसोम या ग्लाइऑक्सीसोम? प्रियंका श्रीवास्तव, अगर आप क्लास का पीडीएफ, पहले आप क्लास अटेंड कीजिए, ठीक है, क्वेश्चंस को लिखिए। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम चैनल, जो हमारा वाईफाई स्टडी का टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि हमें आप पीडीएफ का क्या करोगे जब तक आपको क्वेश्चन सारे जो हैं वो सॉल्व नहीं हो जाएँगे, और आपको यही क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं तो इससे बेटर ऑप्शन कुछ नहीं हो सकता। बिल्कुल बिल्कुल दीपिका कंवर, अभी क्लास शुरू हुआ है पंद्रह मिनट पहले।
चलिए बताइए आपके हिसाब से कौन सा सही होगा? नहीं दोस्तों, यहां जो आंसर होगा वो होगा माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया किसी भी यूकैरियोटिक कोशिका के अंदर प्रोकैरियोटिक कोशिका मानी जाती है, क्योंकि इसका खुद का डीएनए होता है और इसके खुद के अंदर राइबोसोम पाया जाता है। तो ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसीलिए ये स्वयं पोषी भी होते हैं, ठीक है। और इसको सेमी ऑटोनोमस ऑर्गन के नाम से जाना जाता है। क्या कहते हैं इसको? सेमी ऑटोनोमस ऑर्गन, ठीक है, अर्ध स्वायत्त अंग कहते हैं इसको, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। रोगाणुओं द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले हानिकारक पदार्थ क्या कहलाते हैं? हार्मोन कहलाते हैं, टॉक्सिन कहलाते हैं, एंटीबायोटिक कहलाते हैं या प्रदूषण कहलाते हैं? पता नहीं प्रिया, चलता रहता है ग्रुप में कुछ ना कुछ। अचानक से कुछ दस लोग जो हैं वो ग्रुप छोड़कर चले गए। माइक्रोबियल टॉक्सिन्स, एग्जैक्टली सही जवाब, वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। आंसर है माइक्रोबियल टॉक्सिन्स को पैदा करते हैं। तो जो पैथोजेंस होते हैं वो यही होते हैं, ठीक है। जो आपके पैथोजेंस होते हैं ये अविष यानी टॉक्सिक ही बनाने का काम करते हैं, ठीक है, बिल्कुल। बेटा हानिकारक पदार्थ पूछा है नमिता, नेहा, टॉक्सिक्स बनाते हैं ना, ठीक है राजदीप। अगला सवाल, टाइफाइड बुखार किसकी वजह से होता है? जीवाणु की वजह से, विषाणु की वजह से, प्रोटोजोआ की वजह से या कवक की वजह से? वेरी गुड इवनिंग क्रिश उर्फ Rahul, very good Nisha Singh Sisodia, exactly बिल्कुल सही जवाब। आंसर होगा यहां पर बैक्टीरिया, ठीक है। और अभी अभी पढ़ा था क्या नाम है, सॉल्मोनेला, टाइफी, ठीक है, बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, एकदम करेक्ट आंसर। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। किस रोग का पूरी तरीके से उन्मूलन कर दिया गया है? ठीक है, किस रोग का? खसरा, चेचक, छोटी माता या कंठमाला जिसको मम्स कहते हैं। <coughs> हाँ दीप्ति पूछो क्या क्वेश्चन है, कोई बात नहीं। हाँ नीति, वो मैंने गलती से टिक कर दिया था। <laughs> समझने वालों के लिए इशारा काफी होता है और कुछ नहीं है। <laughs> चलिए बताइए कौन सा वो रोग है? हाँ बिल्कुल, वो exam जिसमें general science आती है सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल अपर्णा दीपिका सही जवाब और आंसर है चेचक। ठीक है, अगर मैं बात करूं स्मॉल पॉक्स के बारे में तो हम लोगों ने स्मॉल पॉक्स को पूरी तरीके से इंडिया से भगा दिया है। आ, दीप्ति मोस्टली तो यूनिसेलर ही होते हैं, ठीक है, और मे बी कोई एक्सेप्शनल केस होगा वो मल्टी सेलुलर होगा। SSC JE के लिए भी पढ़ सकते हैं। कंप्लीट फॉर्म पढ़ाई बताइए प्रिया, आप तो ग्रुप में पूछ लीजिए ना, कोई ऐसा इश्यू वाली बात नहीं, ठीक है, ग्रुप में डिस्कस कर लेंगे इस चीज को, है ना। अभी अगर किसी का कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है जो ग्रुप में ऐड में ऐड नहीं है, वो पूछ लीजिए। चलिए बताइए कि कौन सा विटामिन इनमें से है जो प्रतिरक्षा प्रदान करता है? विटामिन ई, ए, के या सी? ये मैंने सुबह ही करवाया था, अगर आपको याद हो तो इसी से रिलेटेड मैंने यहां पर करवाया था। मैंने ये जो क्वेश्चन आज ऐड करे हैं ये उन लोगों के लिए करे हैं जो सुबह वाली क्लास में नहीं थे, ठीक है, तो उन लोगों के लिए मैंने क्वेश्चन ऐड करे हैं स्पेशली। विटामिन ए बिल्कुल सही जवाब है, vitamin A is a right answer. तो आप लोगों का नुकसान नहीं होगा एटलीस्ट कम से कम। वेरी गुड ज्योति, दीप्ति। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। संचरणीय रोग के संचरण के संदर्भ में विज्ञान की वो शाखा जिसके द्वारा काम किया जाता है क्या कहलाती है? जनपादिक रोग विज्ञान, हेतु विज्ञान, प्रतिरक्षा विज्ञान या आर्वत science.
आज सुबह के लोग बहुत कम लोग थे, बिल्कुल अनअकैडमी पर आज बहुत सारे लोगों के टॉपिक्स छूट गए थे, तो जिन लोगों के टॉपिक्स छूट गए थे वो यहां पर रिवाइज कर लेना आज, ठीक है। रोज नहीं करवाऊंगा, आज आज के लिए मैंने ये चीज करी है कि चलो ठीक है, किसी के टॉपिक्स नहीं छूटने चाहिए। सुबह क्लास हुई थी आज आठ बजे, और बिल्कुल यहां जो आंसर है वो होगा ए। इसको जनपादिक रोग विज्ञान या एपिडेमियोलॉजी के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल यहां जो आंसर है वो बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। किस रोग में जैवीय संचरण नहीं होता? Which disease does not have a biological transmission? It's malaria, filaria, kala azar और कॉलरा। बेटा कौन सा दीपिका, कौन सा क्वेश्चन करना है? हां बिल्कुल तू था राहुल, बिल्कुल था। वेरी गुड आंसर, बिल्कुल सही है यहां पर, एग्जैक्टली एकदम करेक्ट आंसर है और आंसर होगा कॉलरा, हैजा, क्योंकि मलेरिया एक मच्छर की वजह से फैलता है जिसका नाम एनाफिलिज है, फाइलेरिया भी एक मच्छर की वजह से फैलता है जिसका नाम क्यूलेक्स मच्छर है, और काला आजार सैंड फ्लाई बालू मक्खी की वजह से फैलता है, जबकि हैजे को किसी ट्रांसमिशन की जरूरत नहीं पड़ती है। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। किस दिन विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है? बीस मार्च, बीस दिसंबर, एक दिसंबर या एक मार्च? इससे ज्यादा इजी क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता। वर्ल्ड एड्स डे कब होता है? एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब, एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है। बिल्कुल दोस्तों, यहां जो आप लोगों के जवाब हैं वो बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, अगर हम बात करें यहां पर डाउन सिंड्रोम वाले व्यक्ति के बारे में, तो आपके हिसाब से डाउन सिंड्रोम को इनमें से और क्या कहा जा सकता है? अल्जाइमर डिजीज, मेनिंजिस, एंसेफ्लाइटिस या हंटिंगटन डिजीज? नहीं हुआ था हंड्रेड परसेंट राहुल, सुबह के पोल में नहीं हुआ था। आ, प्रिया गुप्ता, वो आठ वाली जो क्लास है उसको चेंज करेंगे, इवनिंग में करेंगे उसको, है ना? हाँ इवनिंग में लगाएंगे उस क्लास को।
बिल्कुल सही जवाब, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर, आंसर है हंटिंगटन डिजीज। हंटिंगटन डिजीज जो होती है वो बिल्कुल मंगोलियन इडियट वाली डिजीज है, आप लोगों को पता होगा डेफिनेटली, आप लोगों ने सुना भी होगा और शायद पढ़ा भी होगा, ठीक है। हंटिंगटन डिजीज कहते हैं इसको, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगला सवाल कहता है कि मीना माटा डिजीज पानी में किसके प्रदूषण के द्वारा फैली थी? लेड, टिन, मेथिल आइसोसाइनाइड या मरकरी? हां ज्योति, एक रिवीजन कर दिया, बिल्कुल बिल्कुल ज्योति प्रजापत, सुबह वाली क्लास का एक रिवीजन है ये। वेरी गुड, इसका आंसर अमन के द्वारा दिया गया था, मरकरी, ठीक है। और आप लोगों को पता होगा कि जापान में मछलियां मरकरी खा गई थी और जब लोगों ने उनको खाया तो उनके अंदर कौन सी डिजीज हो गई? मीना माटा डिजीज हो गई थी। बिल्कुल सही जवाब यहां पर। अगला सवाल, पीला रंग, मझला कद और एपिथिक फोल्ड वाली तिरछी आंखें किसका सिम्टम है? मंगोलॉइड का, निग्रोइड का, ऑस्ट्रेलॉइड का या कैनकोसॉइड का? अब very good Deepti, very well done यार। हाँ ज्योति, सुबह वाली क्लास को शाम को कर देंगे क्योंकि 11 तारीख से प्लस कोर्स जो है वो लॉन्च हो रहा है साढ़े सात बजे, तो डेफिनेटली हमको ये टाइम तो चाहिए। एग्जैक्टली आंसर बिल्कुल सही है और आंसर है मंगोलॉइड, ठीक है, इसीलिए इनको मंगोलियन इडियट के नाम से जाना जाता है, मंगोलियन इडियट कहते हैं इनको, ठीक है, क्या कहते हैं? मंगोलियन इडियट कहते हैं, ठीक है, बिल्कुल। अच्छे क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। डेंगू किस रोग वाहक द्वारा संचारित किया होता है? एनाफ्लीज के द्वारा, क्यूलेक्स के द्वारा, एडिस के द्वारा या मनसोनिया यूनिफॉर्मिस के द्वारा? आ, प्रिया, सुबह साढ़े सात बजे प्लस कोर्स जो है वो स्टार्ट होता है। नहीं बेटा, प्लस कोर्स वाला मैं शाम को नहीं कर सकता क्योंकि शाम को इतना टाइम नहीं रहता।
वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब है यहां पे और आंसर है मादा एडिज एजिप्टी। बिल्कुल सही जवाब, मादा एडिज एजिप्टी आर्बो वायरस को लेकर आती है और इस आर्बो वायरस के जरिए क्या होता है? डेंगू होता है। बेटा शाम को हो नहीं सकता जानवी, अगर पॉसिबिलिटी होती तो मैं शाम को ही कोर्स करता, ठीक है, पर शाम को कोर्स पॉसिबल नहीं है। सुबह सुबह पढ़कर आप लोग पूरे दिन भर आराम से मतलब एक पूरा रिवीजन कर सकते हो, तो मॉर्निंग की क्लास मेरे हिसाब से मच बेटर होती है। अगला सवाल, एक्सरे की खोज किसने करी थी? रॉस रोनाल्ड ने, एच सी यूरे ने, डब्ल्यू के रॉन्टजन ने या जी मार्कोनी ने? अच्छा प्रिया, आपके पास सब्सक्रिप्शन है? वेरी गुड, एग्जैक्टली आंसर बिल्कुल सही है और आंसर है डब्ल्यू के रॉन्टजन के द्वारा की गई थी। बिल्कुल सही जवाब, एग्जैक्टली आंसर आप लोगों के द्वारा बिल्कुल सही दिया गया। अगला सवाल, मलेरिया रोग प्रभावित करता है किसको? हृदय को, फेफड़ों को, स्प्लीन को या फिर किसी वृक्क को? वृक्क का मतलब होता है किडनी, किडनी को। जल्दी आंसर देकर बताएंगे आपके हिसाब से मलेरिया किसको इफेक्ट करेगा। जल्दी आंसर देकर बताएंगे आपके हिसाब से सही जवाब क्या होगा। बिल्कुल सही जवाब। अगर हम लोग यहां बात करें स्प्लीन के बारे में, तो देखो भाई, अगर हम बात करें स्प्लीन के बारे में तो एक्चुअल में हम क्या कहना चाहते हैं कि आरबीसी इफेक्टेड होती है। क्या होती है? आरबीसी इफेक्टेड होती है, ठीक है। आरबीसी के ऊपर प्रभाव पड़ता है। ये सिंपली तौर पे अगर देखा जाए तो आरबीसी की इफेक्टेड होती है, ठीक है। और मलेरिया हमेशा आरबीसी को कम करता है, इसी वजह से एनीमिया डिजीज का जो खतरा है वो सबसे ज्यादा इसी के अंदर बढ़ता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। शरीर में किसकी कमी से पेंगा नहीं घेंगा रोग हो जाता है? घेंगा का मतलब होता है गॉइटर। तो किसकी वजह से गॉइटर डिजीज होती है?
इतना सोचकर आंसर कौन देता है भाई? बिल्कुल सही जवाब और आंसर है आयोडीन। ठीक है, बिल्कुल सही जवाब। आयोडीन की वजह से जो थायरॉक्सिन हार्मोन है, जो थायरॉक्सिन हार्मोन है वो प्रॉपर तरीके से नहीं बन पाता और इसकी वजह से घेंघा रोग हो जाता है। ठीक है, बिल्कुल यहां जो दोस्त जवाब है आपका बिल्कुल सही है। हां, गले में सूजन आ जाती है ना, तो गला बिल्कुल सूज जाता है, तो ये गलगंड रोग का नाम होता है। अगला सवाल, निम्न में से किस रोगाणु से निमोनिया होता है? वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और कवक। सर गॉइटर कैसा रोग है? कैसा रोग मतलब नॉन कम्युनिकेबल डिजीज होती है दीपिका। जल्दी बताओ आपके हिसाब से। हां नहीं, रॉक सॉल्ट में नहीं होता ना, ये तो ऐड करते हैं ना, सॉल्ट में थोड़ी पाया जाता है, ऐड करते हैं। बिल्कुल एग्जैक्टली आंसर बिल्कुल सही है और आंसर इज बैक्टीरिया। ठीक है, कौन सा होगा? बैक्टीरिया होगा। ठीक है, और अगर हम यहां पर बात करें बैक्टीरिया के बारे में तो कौन सा बैक्टीरिया होगा? तो देखो इसके दो नाम है, या तो ये डिप्लोकोकस या स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, तो अगर आप देखें तो ये इसका एक्चुअल बैक्टीरिया होगा। अगला सवाल, डिप्थीरिया रोग किसको नुकसान पहुंचाता है आपके हिसाब से? ठीक है, आंखें, गला, यकृत और अग्नाशय। अच्छा, तुझे बचपन में हुआ था, ओके, हां बिल्कुल इनफ है, बिल्कुल यूजफुल होता है रॉक सॉल्ट, बिल्कुल यूजफुल होता है।
प्रोटोजोआ की फैमिली का मामला यह है कि जितने कैरियर्स हैं वो सारे के सारे जो हैं प्रोटोजोआ फैमिली के अंदर ही हैं। नहीं, मॉस्किटो तो मॉस्किटो कैसे आता है? मॉस्किटो, मच्छर, कई कीट वीट जितने भी होते हैं सारे ऑर्थोपोडा के होते हैं। बिल्कुल सही जवाब है यहां पर, ये थ्रॉट इंफेक्शन क्रिएट करता है और बिल्कुल इसका नाम है डिप्थीरिया। अगला क्वेश्चन, एथलीट फुट जो डिजीज होती है वो इनमें से किससे फैलती है? जीवाणुओं से फैलती है, फफूंद से फैलती है, प्रोटोजोआ से फैलती है या सूत्रकृमि से फैलती है? Athlete foot is a disease from bacteria, fungal, protozoa या न्यूलाजिया। एक्चुअली में अगर देखें यहां पर ये न्यूलाजिया नहीं है, ये अ वर्म। ठीक है, आपके हिसाब से किससे फैलेगी जल्दी बताइए। वेरी गुड, एग्जैक्टली आंसर बिल्कुल सही है। और आंसर अगर देखा जाए तो बिल्कुल आंसर होगा फंगल इंफेक्शन। किससे फैलती है? फंगल इंफेक्शन से फैलती है। ठीक है, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर है फंगल इंफेक्शन। और फंगल इंफेक्शन में भी कौन होगा? ट्राइकोफाइटोन। ट्राइकोफाइटोन, ठीक है, तो ट्राइकोफाइटोन नाम का एक फंगस होता है या फंगई होता है जिसकी वजह से यह बीमारी फैलती है। ठीक है, एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो यही आंसर बिल्कुल सही होगा। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। बर्ड फ्लू पैदा करने वाला H5N1 वायरस का पता सबसे पहले कहां लगा था? आपके हिसाब से, आपके हिसाब से कहां लगा था बर्ड फ्लू पैदा करने वाला? सबसे पहला पता कहां लगाया गया था? टीनिया पेडिस होता है पैथोजन। बिल्कुल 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 बिल्कुल, बहुत बार हम लोगों ने पढ़ा है ये चीज।
बिल्कुल सही आंसर है। और अगर हम लोग यहां पर बात करें तो इसका पता 1991 के अंदर लग गया था, ठीक है। आंसर ए यहां पर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेहा ने आंसर सही दिया, नेहा चौहान ने 1991 में। सिम्टम स्किन डिजीज और क्रैकिंग फीट, बिल्कुल अगर हम यहां पर बात करें बर्ड फ्लू 1991 के अंदर ज्यादातर पता लगाया गया था। अगला क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। दाद की बीमारी निम्नलिखित में से किस प्रकार की होती है? ठीक है, एक बैक्टीरियल है, एक प्रोटोजोआ है, एक वायरल है या एक फंगस है। आपके हिसाब से जो दाद होता है वो कैसा होता है, सोचकर आंसर बताएंगे। Very good Priyanshi, very good, answer is correct. Answer है ये फंगस होती है, ठीक है। इसको राउंड वॉर्म के नाम से जानते हैं, इसको राउंड, सॉरी राउंड वॉर्म नहीं, अगर इसको हम बात करें तो ये जो डिजीज होती है बिल्कुल राउंड वॉर्म होती है ये। अगर हम लोग यहां पर बात करें फंगस के बारे में या दाद के बारे में, तो ये दाद होता है ट्राइकोफाइटोन से, ठीक है। तो ट्राइकोफाइटोन नाम का एक कवक होता है जिसकी वजह से ये दाद की बीमारी होती है, ठीक है। बिल्कुल अगले क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। Very good Anamika, proud of you. White lung disease किसके, किस प्रकार के काम करने वाले लोगों के अंदर होती है? हर्पीज वायरस से होती है डेफिनेटली, लेकिन दाद की बीमारी जो होती है वो ट्राइकोफाइटोन नामक फंगस से होती है। आ, कागज उद्योग, सीमेंट उद्योग, कपास उद्योग या पीड़कनाशी या पेस्टिसाइड इंडस्ट्री वाले होते हैं। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? हाँ एग्जैक्टली आशुतोष, रिंग वॉर्म याद, मुझे याद नहीं आ रहा था, मुझे राउंड वॉर्म याद आ रहा था। बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली। और भाई अभिषेक आज कहां गायब था तू क्लास से? बिल्कुल सही जवाब, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर। और आंसर होगा क्या? पीड़कनाशी उद्योग के कर्मचारी में, ठीक है, employee of the pesticide industries, ठीक है। तो व्हाइट लंग डिजीज जो होती है वो जो पेस्टिसाइड यानी कीटनाशी की इंडस्ट्रीज में काम करने वाले लोग हैं उनको मैक्सिमम होती है। अगला क्वेश्चन, छोड़िए इसको, जाने दीजिए, ये भी सुबह भी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो गया था इसीलिए।
नहीं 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 अभिषेक, मैं गुस्सा नहीं हूं भाई। Very good evening, very good evening. अरे भाई वेरी गुड इवनिंग यार, मैं गुस्सा नहीं होता। काली मौत किसे कहा जाता है? ये तो रिपीटेड क्वेश्चन आ गया। हां भाई, ब्लड कैंसर को आमतौर पर किसके नाम से जाना जाता है? ठीक है, ल्यूकोडर्मा, ल्यूकीमिया, हीमोफीलिया या सिकल सेल एनीमिया। प्रिया गुप्ता, अगर आप बात करेंगे हर्पीज के बारे में, हर्पीज एक वायरल डिजीज है नो डाउट, लेकिन अगर आप बात करेंगे रिंग वॉर्म के बारे में तो रिंग वॉर्म यानी दाद जो होती है वो एक फंगस या फंगल इंफेक्शन होती है। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब, और आंसर है ल्यूकीमिया। ठीक है, leukaemia is a right answer, definitely answer leukaemia सही है। अरे दीप्ति, इतना बड़ा बिल आने का जरूरत है, मैं वैसे ही मान गया था ल्यूकीमिया सही है। और इसी को कहते हैं ब्लड कैंसर। ब्लड कैंसर कैसे होता है? ब्लड कैंसर होता है कि जब आपके ब्लड के अंदर डब्ल्यूबीसी की मात्रा लगातार बढ़ जाए और बढ़ती चले, इसको या इस कंडीशन को ब्लड कैंसर का नाम दिया जाता है। अगला सवाल, एक ऐसी महिला जो दूसरों के लिए बच्चा पैदा करने हेतु अपना गर्भाशय किराए पर देती है, क्या कहलाती है? जैविक मादा, सौतेली मादा, सेरोगेट मदर या फ्रॉस्टर मदर? अच्छा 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 अभिषेक, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हाँ, क्वेश्चन में हरपीस था, हरपीस था क्वेश्चन में, बिल्कुल बिल्कुल प्रिया, इसीलिए। ओके ओके, कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, इट्स ओके, पूछ सकते हो, कोई इशू नहीं है। इसका आंसर तो आप में से सभी लोग ही जानते होंगे, बिल्कुल सही जवाब, आंसर है सेरोगेट मदर। क्या? सेरोगेट मदर। इसको उधार की कोख भी कहते हैं।
ठीक है, उधार की कोख के नाम से भी जाना जाता है। अगला सवाल, लोहे की कमी से इनमें से कौन सी डिजीज होती है? ठीक है, अगर आप यहां पर बात करें तो गॉइटर, पोलियो, रिकेट्स और स्कर्वी। ठीक है, चलिए मैं गॉइटर को यहां से हटा देता हूं और यहां पर एनीमिया कर देता हूं। ठीक है, हालांकि गॉइटर का भी रोल होता है डेफिनेटली, बट फिर भी रेंट पर कैसे दे सकते हैं? एक लीगल डॉक्यूमेंट साइन होता है, जितने पैसे मांगे जाते हैं उतने पैसे दिए जाते हैं। इसके बाद में उधार की कोख मिलती है। उधार की कोख का मतलब टेस्ट ट्यूब बेबी, हाँ टेस्ट ट्यूब बेबी जैसा ही होता है। मदर से एग लेते हैं, फादर से स्पर्म लेते हैं, दोनों को फर्टिलाइज कराया जाता है किसी दूसरे की कोख में या दूसरे के यूट्रस के अंदर। बस यही है, इसके अलावा कुछ नहीं। गॉइटर और एनीमिया बोथ आर करेक्ट. ठीक है, तो आयरन की कमी से ये दोनों ही होते हैं। अगला क्वेश्चन, यदि अपशिष्ट पदार्थ पीने के पानी को दूषित कर दे तो आपके हिसाब से इनमें से कौन सी बीमारी फैल जाएगी? स्कर्वी, टाइफाइड, मलेरिया या अरक्तता? Suman Gautam, very good evening. Very good, exactly answer बिल्कुल सही है और आंसर है टाइफाइड। ठीक है, बिल्कुल सही जवाब। अगर हम बात करें तो टाइफाइड जो है वो कंटेमिनेटेड वाटर से फैलने वाली सबसे बड़ी डिजीज मानी जाती है। बिल्कुल सही जवाब typhoid, exactly answer is correct. चलिए, औषधि रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए आज के लिए इतना ही, ओवर करते हैं आज का सेशन। मे बी यहां पर कुछ गलती हुई है और क्वेश्चन कुछ रिपीट हो गए हैं, इसीलिए आप मेरे बेसिकली अगर देखें तो आज के लिए सेशन को यहीं पर हम लोग ओवर कर देते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर दोस्तों जाने दीजिए और लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे इस चैनल को। और डेफिनेटली मैं आप लोगों को मिलूंगा रात को वाईफाई स्टडी 2.0 पर, वाईफाई स्टडी 2.0 पर मिलूंगा डेफिनेटली, और वहां करेंगे हम बहुत सारे क्वेश्चन। तो चलिए फिर आज के लिए यहीं पर इतना ही छोड़ते हैं, खत्म करते हैं आज का सेशन।